तो टोड़े वी आर गुएंट डिसकुस अन वेरी सूपर फाइन एंड सर्विसेबल टॉपिक दे नेम अफ टॉपिक इस एजुकेशन सिस्टम आफ इंडिया जी दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हमारे इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम है वो किस तरीके से एक बहु कैसे हैं आप सब लोग I hope that you all will very good उम्मीद करते हैं आशा करते हैं कि आप सब लोग बहुत ही बहतर होंगी Friends मैं खुद professionally एक teacher हूँ students को teach करता हूँ तो आज का जो हमारा student है वो हमारे education system को लेके क्या सोचता है उसकी क्या thinking बनी हुई है हमारे education system को लेके even मैं क्या इस education system को लेके सोचता हूँ क्या-क्या यहाँ पे changes होने चाहिए क्या-क्या improvements यहाँ पे होने चाहिए तो सब के बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे क्योंकि Friends देखो मैंने इस चीज़ को feel किया है क्योंकि मेरा students जो है जिने मैं पढ़ाता हूँ या मैं जिने पढ़ा चुका हूँ उनसे मेरा बिलकुल heart-to-heart connection बना हुआ है तो वो क्या सोचता है हमारे education system को लेके वही सारी चीज़े आज हम discuss करने वाले हैं देखिए आज का जो हमारा education system है इसको समझने से पहले हम चलते हैं थोड़ा ancient time के अंदर इट मेंस कि हम थोड़ा सा past की बात करते हैं हमारे भरत का जो गौरवशाली इतिहास रहा है education system को लेके उसके बारे में हम थोड़ी सी बात करते हैं ताकि हम यहाँ पे एक proper comparison कर सकें जो हमारा ancient time का जो education system था और हमारा आज का जो education system है दोनों के अंदर दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जिस तरीके से आज हमारा education system हमारे लिए बहुती बड़ा failure है उसी तरीके से ancient time जो था हमारा वहाँ पे भी हमारा education system हमारे लिए failure था ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों इवन दोस्तों हमारे देश भारत के अंदर एक समय ऐसा था कि यहाँ पे कुछ ऐसी universities हुआ करती थी इंटरनेशनल लेवल की universities हुआ करती थी कि यहाँ पे students जो है वो abroad से पढ़ने आया करते थे दोस्तों कितने गौरफ की बात है यह हमारे लिए कि हमारे यहाँ पे ऐसे विश्व विद्याले हुआ करते थे कि वहाँ पे बाहर से students पढ़ने आते थे इसी series में अगर हम बात करें तो सबसे पहले आता है हमारा नालंदा विश्व विद्याले नालंदा यूनिवर्सिटी जो कि हमारा बिहार इस्टेट है उसकी पटना सीटी से 95 किलोमेटर फार है दोस्तों ये एक ऐसी यूनिवर्सिटी थी जो पूरे एशिया के अंदर सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी मानी जाती थी कितने गरूप की बात है ये हमारे लिए इवन दोस्तों ये जो यूनिवर्सिटी थी इसकी लाइब्रेरी के बारे में अगर आप सुनेंगे तो आपको बड़ा ही आश्चरे होगा कि इसकी जो लाइब्रेरी थी वो मल्टी स्टोरी लाइब्रेरी थी और यहाँ पे एप्रॉक्सिमेट 90 लैक्स बुक हुआ करती थी 90 लाक बुके थी यहाँ पे लेकिन बड़े अफसोस की बात है दोस्तों कि ये जो लाइब्रेरी है इसको जब हमारे यहाँ पे मुगल शाशन आया था तो उनी में से एक शक्स था बक्तियार खिल जी उसके दोरा इस लाइब्रेरी को जला दिया गया था ज़रा आप सोचिए कि अगर उस लाइब्रेरी को जलाया नहीं गया होता तो हमें कितनी इंफॉर्मेशन अभी तक मिल चुकी होती वाहाँ पे जो बुक्स थी इनके दोरा हमें स्पेस के बारे में कितनी नॉलेज मिलती हमें आयरवेट के बारे में कितनी नॉलेज मिलती काफी सारे फील्ड है जिनके बारे में हमें कितनी नॉलेज मिलती अगर वो बुक्स आज हमारे पास होती तो इसी सिरीज के अंदर दूसरी यूनिवर्सिटी आती है हमारी तक्षशिला यूनिवर्सिटी फिलाल दोस्तों ये तक्षशिला यूनिवर्सिटी जो है ये हमारे भारत के अंदर नहीं है अभी ये पाकिस्तान का इस्लामाबाद जो की पाकिस्तान की कैपिटल है वहाँ से 32 किलोमेटर फार है जो कि पहले भारत का ही एक हिस्सा हुआ करता था दोस्तो इस युनिवर्सिटी की बहुत खास बाते थी इस युनिवर्सिटी के बारे में मैंने जब पड़ा तो मुझे सबसे शांदार चीज लगी इस युनिवर्सिटी की कि इस university में दोस्तों कोई भी degree का system नहीं होता था आपको education लेनी है आप आईए एक exam होगा उसको आप qualify करिए उसके बाद जितने time period तक जो की वहाँ का एक time period होता है वहाँ तक आप पढ़िए और फिर आपने जो भी वहाँ पे knowledge लिये है उसको बाहर की तरफ जाके आप spread करिए यूटिलाइस करिए आपकी day to day life के अंदर उसको use करिए दोस्तों हमारे देश के बहुती प्रसिद्ध वैक्ती जैसे हम बात करें चानक के की वो भी इसी university से पढ़े थे तक्षशिला university से इवन पाणी नी अगर आपने नाम सुना हो तो वो भी यहीं से पढ़े थे जो की बहुत बड़े विद्धवान थे इसके अलावा चरक के बारे में अगर आपने सुना हो चरक जो थे उन्हें हम आयुरुवेदिक हीलर कहते हैं ऐसी कोई बिमारी नहीं थी कि जिसका इलाज उनके पास ना हो दोस्तो बहुत बड़े विद्धवान जो है वो इस university से पढ़के गए हैं लेकिन बड़े अपसोस की बात है कि आज हम इन universities की तरफ देखते भी नहीं है और भी कई universities है जैसे हम बात करें एक वलबी university है जो की गुजरात के अंदर है इसके अलावा एक विक्रमशिला university है जो की बिहार के अंदर है तो ये जो सारी universities थी ancient time के अंदर इनको बहुत ज़ादा importance दी जाती थी दोस्तो देखो अगर हम बात करें कि ये जो difference है ये कहां से आया है कि पहले students बाहर से यहां पढ़ने आ रहे थे और आज का student जो है वो हमारा हमारी universities को छोड़ के abroad के अंदर पढ़ना prefer कर रहा है क्योंकि वहां पे कुछ benefit दिख रहा होगा इसी लिए वो उसको priority दे रहा है और हमारे यहां से education जो है उसको नहीं लेना चाहरा है देखिए अब हम difference करते हैं कि आखिर वो क्या differences है जिनकी वज़े से हमारी जो university है दोस्तो एक बहुत कड़वी सच्चाई है कि हमारे देश की जो universities है इनमें से एक भी university फिलाल ऐसी नहीं है जो कि top 100 world के अंदर आती हूँ मतलब world के अंदर top 100 जो universities है उनके अंदर हमारे देश की एक भी university नहीं है दोस्तो तो दोस्तों बात करते हैं हम difference की कि यह जो difference है यह क्यों आया है देखिए सबसे बड़ा जोल मुझे लगा है यह जो difference आया है उसका वो लगा है दोस्तों मुझे marks का system हमारे education system के अंदर दोस्तों यह इतना बड़ा जोल है हमारे education system का कि इसने हमारे पूरे education system को तबहा कर रखा है दोस्तों यहाँ पे हमारे इंडिया के अंदर अगर किसी की intelligence की बात होती है न तो उसे marks से compare करा जाता है जो कि एक बहुती गंदी चीज है वो क्या-क्या innovations करता है उसको कोई prefer नहीं करता है उसके क्या-क्या ideas वो आपके सामने रख रहा है quality of education की हमारे यहाँ पे बात नहीं होती है हमारे यहाँ पे बात होती है तो किवल एक ही चीज की बात होती है और वो क्या है किवल number कैसे लाए जाए इससे class में first कैसे आया जाए इसको कैसे पीछे करा जाए class के अंदर अगर आपके marks अच्छे आते हैं तो आपके पास एक बहुत अच्छी opportunity होती है कि आपसे जो low level के students है उन्हें आप jealousy feel करा सकते हो और अगर आपके marks अच्छे नहीं आते हैं तो आप अंदर खुदी feel कर सकते हो देखो marks का लोचा जो है वो इतना बड़ा है मैं आपको बिल्कुल ground reality के कुछ examples देता हूँ जैसे मैं class के अंदर students को teach करता हूँ पढ़ाता हूँ तो अगर मैंने students को पढ़ाते वक्त उस topic के बारे में कहा कि students ये जो topic है इसके बारे में आज तक exam में नहीं पूछा गया है तो हो सकता है कि ये इस बार भी exam में ना आए इसकी उतनी importance नहीं है तो यकीन मानिएगा दोस्तो आप वो जो student होता है वो उस method की तरफ उस topic की तरफ ध्यान ही नहीं देता है आप कितना ही समझा लो उसको वो नहीं समझेगा उसको क्योंकि उसको पता है ये exam में नहीं आएगा मुझे नहीं लिखना है और मुझे marks भी नहीं मिलेंगे तो वो उसे नहीं पढ़ता है mathematics पढ़ाता हूँ दो method मैंने कराए उनको तो student का पहला question मेर से ये होता है कि sir अगर हम एक method सीख ले इन में से कोई भी एक method अगर हम एक्जाम में कर दे तो क्या हमारा answer गलत होगा क्या और अगर मैंने गलती से कह दिया कि नहीं students आप अगर एक method कोई सा भी यहां पर use करोगे तो आपका answer गलत नहीं होगा तो यकीन मानिए student उन दोनो method को नहीं सीखेगा वो वो केवल एक ही method को सीखेगा क्योंकि उसको उस method को exam में उल्टी करनी है और marks लेके आने है बहुत ही बड़ा जोल है दोस्तों ये marks का जो system है हमारे इंडिया के अंदर इस marks की वज़े से ही हमारे इंडिया के अंदर कि 1957 के अंदर France में क्या चल रहा था France के अंदर 1957 के अंदर किसने किसको मारा था 1857 के अंदर वहां कौन शाषन कर रहा था और किसने कौन सा war जीता था अर बै करू क्या इन सब का मैं क्या करू इनका कहां implement करू इनको अगर मुझे दो wire को जोड़ना है तो मुझे neutral और face को wiring के बारे में ही समझना पड़ेगा मेरे ये काम नहीं आएगा कि Hitler ने 1957 में 1827 में कितने लोगों को मारा था ये मेरे काम नहीं आएगा एक और ground reality की बात करते हैं हम देखिए इसको मैं आपको दोड़ा सा feel करवाने की कोशिश करता हूँ जब मैं 8th standard में था तो बात हुई कि मुझे school change करा दी जाए जिस school में मैं पहले पढ़ता था वहाँ पे innovations की ideas वगरा की कोई बात नहीं होती थी वहाँ पे केवल एक ही चीज सिखाई जाती थी कि आपको marks कैसे लेके आने हैं आपको number कैसे लेके आने हैं आपको perform कैसे करना है exam के अंदर ये वहाँ पे सिखाया जाता था तो जो दूसरी school जिसमें मैं admission लेने वाला था वहाँ पे इन सब चीजों की बात होती थी जो मैंने अभी आपको बताई है तो कैसे भी करके चलो मैंने उस दूसरी school के अंदर admission ले लिया और वहाँ जाके दोस्तों मुझे पता पड़ा कि education का मतलब केवल marks लाना ही नहीं होता है आपके अंदर etiquettes कैसे हैं आप तो लोगों से बात किस तरीके से करते हो चार लोग आपके सामने बैटे हैं तो आप उनसे deal किस तरीके से करोगे debate क्या चीज होती है creativity क्या चीज होती है quality of education क्या होती है ये सारी चीजे मुझे वहाँ सीखने को मिली केवल marks लाना is not sufficient number लाना ही सब कुछ नहीं होता है दोस्तों आप अपने आसपास देखिए कितने ही ऐसे successful लोग आप देख सकते हैं जो school के अंदर अच्छा perform नहीं कर पायते लेकिन आज अपनी life के अंदर बहुत अच्छा perform कर रहे हैं वो बड़ी कड़वी सच्चाई है दोस्तों यह हमारे education system की हमारे यहां पे केवल एक ही चीच की बात होती है जो मैं आपको कब से बताये जा रहा हूँ इसके अलावा और हम बात करते हैं देखो दोस्तों ऐसा भी नहीं है कि जितने भी schools है जितने भी colleges हैं हमारे यहां पे वो सारे के सारे इसी pattern को follow करते हैं ऐसा भी नहीं है देखिए इसका भी मैं आपको एक example देता हूँ कि हमारे जो neighbor है उनका एक student है जो कि third standard के अंदर बढ़ता है अभी recently बात है six to seven months होए हैं इस बात को तो उसकी जो school है आपको यहां की डिश बनानी है वहां की अलग-अलग countries की उसे डिश बनवाई जाती थी वहां पे तो उसके घरवाले इस चीज को लेके बड़ा ही परेशान थे कि बोले यार यह क्या नाटेगा हर दूसरे तीसरे दिन तो उसके जो फादर थे लड़के यह फालतु बकवास नहीं करवाते हैं स्टुडेंट्स को जो भी चीज स्टुडेंट के लिए important होती है हम उसको वही सिखाते हैं मान लो in future की अगर यह स्टुडेंट अच्छा perform करता है और abroad के अंदर चला जाता है education लेने या फिर हो सकता है कि यह job करने के लिए किसी other country के अंदर चला जाए और अगर इसे वहां का climate suit नहीं हुआ इसे वहां की dishes पसंद नहीं आई तो हो सकता है कि यह वहां से छोड़के वापस यहां आ जाए अपनी पूरी life को spoil करके इसी लिए हम इनको पहले से ही familiar कराते हैं उन चीजों से हम पहले से ही इनको परिचित करा देते हैं कि अगर आप इन future वहां जाते हो तो आपको वहां ऐसा environment मिलने वाला है तो आप उसके लिए prepare रहो दोस्तों और भी बहुत बाते हैं करने के लिए लेकिन due to some timing issue हम और इस lecture को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं कोई दूसरा lecture बनाएंगे हम जिसके अंदर आपको और information मिलेगी आप क्या सोचते हैं हमारे education system के बार में please comment section में जरूर बताईएगा ताकि उन में से अगर मुझे कोई अच्छा point लगता है तो उसके उपर में और detail के अंदर elaborate करके आपको बताऊंगा thank you friends